इलाइची लौम और एक रूपय का टोटका जी हाँ आज हम बात करेंगे इस टोटके को कैसे करना है, कब करना है और उस वक्त क्या नहीं करना है परंदू उससे पहले आप हमें अपना प्यार और आशिर्वात जरूर दे, वीडियो को लाइप करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें किसी भी गुरुवार या शुक्रवार को देवी लक्ष्मी के सामने घी का दीपक जलाना है उसके बाद देवी लक्ष्मी के सामने एक इलाइची लौग और एक सिक्का रख दे define और नियमानुसार मा लक्ष्मी की पूजर करें पूजर करने के बाद दाहिने हात में इलाइची लौग और सिक्का लेकर इस मंत्र का एक 108 बार जा करना है इस काम को करते वक्त ध्यान रखे कि आपको पोई टोके नहीं अन्य था आपको अपने तोटके का फन नहीं मिलेगा जिस इलाइची एवं लौंग का प्रयोग आप पूजा के लिए करे ध्यान रखे कि वह तूटे फूटे ना हो इस काम को आपको शाम को करना होगा सबसे जरूरी बात शुद्ध एवं साफ कपड़े पहन कर ही यह काम करे जब आपका काम हो जाएं तब मा लक्ष्मी के सामने रखे हुए सिक्के इलाइची एवं लौं को उठाकर उस स्थान पर रखे जहां आप अपना पैसा रखते हैं ऐसा करने से आपको व्यमसाय में उन्नती मिलेगी और धन लाब भी बड़ेगा जय हो लक्ष्मी माता की